आपका स्वागत है आज मैं आपको फिर से आपकी ओंड्राइटटिंग के बारे में कुछ खास पहुत ही बताने जा रहे हैं आपकी handwriting से सामने वाले को क्या समझ में आता है आई ये बताते हैं देखिए जो small letters होते हैं जैसे G, Y, Z ठीक ये जो letters होते हैं इनके lower loops जो होते हैं ये आपकी personality के बारे में क्या बताते हैं आपको बताते हैं इसको ध्यान से सुनिए G, Y, Z में straight stroke हो जैसे कुछ लोग यूँ बनाते हैं G, Y, Z इस तरह से straight stroke हो तो ऐसे लोग impatient होते हैं काम खत्म करने की जल्दीन को होती है G, Y, Z में अगर cradle की तरह loop हो मतलब की G, Y इस तरह से आदा खुला cradle की तरह loop हो तो ऐसे लोग aggressive होते हैं बेहस करने वाले होते हैं G, Y, Z लिखते समें heavy pressure है सब्सको कोई लिख रहा है और ये heavy pressure तरह से इसको बंद कर रहा है कहीं पर heavy pressure बंद की जादा इंग छूट रही है प्रेशर के साथ में loop पूरा हो रहा है तो ऐसे लोग energetic होते हैं धन कमाने के लिए मेहनत करते हैं प्रेशर करते हैं G, Y, Z में लिखते हुए अगर light pressure आए मतलब बिल्कुल हलका कहीं कहीं हलका हलका मोता हो जादा नहों फिर loop पूरा हो मतलब जैसे हमने लिखा और यह हलका सा प्रेशर है हलका इस तरह से पूरा हो हलका प्रेशर है तो दूसरों के साथ सुरक्षा पाने की करने वाले होते हैं लोग एंडेटेन्मेंट की बात बाद में पहले आपके कल future की बात क्या करें कल के दिन अपने राशी के हिसाब से जाने मेश राशी के लोग कल मालक्षमी की पूजा जरूर करें भाग्य साथ दे रहा हैं आपका कल 72% प्रिश्चव राशी के लोग दही कि खाकर घर से निकले किसमत साथ दे रही हैं आपका 69% मिधुन राशी के लोग हनुमान जी की पूजा करें भाग्य साथ दे रहा हैं आपका 71% करक राशी के लोग धंड से बचना हैं आपको किसमत साथ दे रही हैं 58% सिंग राशी के लोग गायत्री मंत्र का जाब करें भा प्रण्या राशी के लोग किसी की बातों में ना आएं। लग सपोर्ट कर रहा है आपको 63%। तुला राशी के लोग गणेश जी को याद कीजिए। भागे साथ दे रहा है आपका 73%। रिश्चिक राशी के लोग नौन्विच को अवॉइड करें। किस्मत साथ दे रही है सूरे देव को प्रणाम करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 70%। मगर राशी के लोग सुभा धारमिक संगीत सुनें। लग सपोर्ट कर रहा हैं आपको 64%। कुम राशी के लोग अलमारी में मोरपंक रखें। भागे साथ दे रहा हैं आपका 68%। मीन राशी के लोग वि झाल